नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel just about tech में। आज हम बात करेंगे microwave oven के बाइंग टिप्स के बारे में और उसके वर्किंग प्रिंसिपल्स के बारे में। दोस्तों, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा पांच ऐसे microwave OVENS जो आप खरीद सकते हैं ऑनलाइन, जो काफ़ी अच्छे हैं और काफ़ी फीचर रिच हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी मिल सके और आप हमारी छोटी सी फैमिली का हिस्सा बन सकें। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं working of a microwave oven. तो दोस्तों, जो microwave oven वर्क करता है वो एक्चुअली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स से वर्क करता है। इसमें एक मैग्नेट्रॉन होता है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो हैं उनको प्रोड्यूस करता है। वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो हैं हाई फ्रिक्वेंसी की, वो हमारे फूड में जब हिट करती हैं तो उसके अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको वो वाइब्रेट कराती हैं। इस वाइब्रेशन से एक हीट पैदा होती है जिससे कि हमारा खाना गर्म होता है। तो अगर आप देखेंगे कि आपके खाने में जितना ज़्यादा वाटर कंटेंट होगा उतनी जल्दी वो खाना microwave के थ्रू पकेगा और वो जितना ड्रायर होगा उतना उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा या कम पकेगा। दोस्तों, ये तो हो गई बात वर्किंग की। अब जान लेते हैं ऐसे बाइंग टिप्स के बारे में कि हमें microwave oven लेने से पहले क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें ये पता करना है कि हमें microwave कौन सा वाला लेना है। मार्केट में दो तीन तरह के microwave आते हैं, जिसमें एक SOLO होता है, एक ग्रिल होता है और एक कन्वेक्शन होता है। दोस्तों, जो SOLO microwave होता है उसमें सिर्फ एक सिंगल फंक्शन होता है, वो होता है microwave का। आप उससे microwave रिलेटेड सारे काम कर सकते हैं, जैसे कि आप उसमें प्री हीट कर सकते हैं, आप खाने को डीफ्रॉस्ट कर सकते हैं, आप खाना बना सकते हैं, लेकिन आप उसमें बेकिंग या ग्रिलिंग का कोई काम नहीं कर सकते। दोस्तों, जो दूसरा आता है वो होता है ग्रिल, जिसमें आपको एक ग्रिल मिल जाती है, एक इसमें हीटिंग एलिमेंट मिल जाता है जिससे कि आप ग्रिलिंग कर सकते हैं। लेकिन जो वो दोस्तों इसमें जो तीसरी कैटेगरी है वो है कन्वेक्शन की, जिसमें एक आपको एक फ़ैन मिलेगा, जो फ़ैन एयर ब्लो करता है जब ये microwave चलता है और ये ग्रिलिंग होती है तब चलता है, जिससे कि वो हीट को प्रॉपर तरीके से पूरे खाने पे स्प्रेड कर देता है ताकि आपका खाना जो है इवनली कुक होता है और ज़्यादा अच्छा टेस्ट करेगा। तो दोस्तों, इसमें अगर आप देखेंगे तो सेकंड पार्ट आता है कैपेसिटी का। दोस्तों, जो इंडियन हाउसेस की जो हमारी कैपेसिटी होती है उस हिसाब से जो सबसे वायबल और सबसे अच्छा जो कैपेसिटी है वो है 25 से 30 लीटर की। इसमें हमारी ज़्यादातर डिशें बन जाती हैं और हमारे ज़्यादातर काम ये कर देता है। तो हमारी जो कैपेसिटी है वो 25 से 30 लीटर के बीच में कहीं मिलनी चाहिए, तो ये आपको काफ़ी अच्छा रहेगा और आपको परेशानी नहीं होगी फ्यूचर में।
तीसरा जो पॉइंट है दोस्तों वो है इसका कि इसकी वाटेज। इसका जो मार्केट में आते हैं microwave उसमें कई तरह की वाटेज आती है। जो सबसे लोएस्ट है वो 600 का आता है और ज़्यादा जो आते हैं वो 2100 2200 वाट्स के आते हैं। तो दोस्तों अगर आप 800 वाट से ऊपर का कोई भी microwave लेते हैं तो वो आपके लिए काफ़ी सही रहेगा, एफिशिएंट रहेगा, क्योंकि लोअर वाटेज में खाना थोड़ा देरी से पकता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके चौदह चौथा पॉइंट कि ये सारे जो microwave आते हैं इन सब में कुछ बेसिक फीचर्स होती हैं, जैसे कि ये सारे के सारे जो होते हैं ये आपके चाइल्ड लॉक के साथ आते हैं। इसमें चाइल्ड सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि microwave जो है वो थोड़ा हार्मफुल एक चीज़ है, एक ऑब्जेक्ट है जिसमें अगर बच्चों का हाथ अंदर चला जाए तो काफ़ी रिस्क हो सकता है। तो इसलिए ये सारे जो मॉडल्स मैं आपको पांच बताऊंगा इसमें सब में चाइल्ड सेफ्टी लॉक का फीचर आता है। वैसे 90% microwave में चाइल्ड सेफ्टी लॉक का फीचर आता है। इसमें ये लोग अपना लॉक जो होता है वो कीपैड का होता है, वो कीपैड लॉक हो जाता है जिससे कि microwave ऑन या ऑन नहीं होता, जिससे बच्चे उसको ऑपरेट नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि microwave Ovens में हमें और कौन सी फीचर्स देखने हैं। तो जो माइक्रोवेव्स आते हैं दोस्तों उसमें कई सारे फीचर्स होंगे, जैसे कि उसमें आपको ग्रिलिंग के कई ऑप्शन मिल जाएंगे, आपको रोस्टिंग के ऑप्शन मिल जाएंगे और आपको बेकिंग के ऑप्शन मिल जाएंगे। इसमें कुछ ऑटो सेट्स मिल जाएंगे जिसमें आपका फिक्स्ड मेन्यू होता है जिसमें आप अपना ऑटोमेटिकली खाना बना सकते हैं। वो सब ऑटो फीचर्स इसमें काफ़ी होती हैं। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं वो कौन से पांच ऐसे microwave Ovens हैं जो हमने आपके लिए सेलेक्ट किए हैं। तो दोस्तों जो सबसे पहला microwave सेलेक्ट किया है हमने आपके लिए वो है एलजी का Convection oven. ये जो एलजी का कन्वेक्शन वाला ये microwave oven है दोस्तों, ये है 28 लीटर्स की कैपेसिटी का। इसकी जो पावर है दोस्तों वो है 1950 वाट्स की। इसमें आपको मिलेगी दोस्तों प्रोडक्ट वारंटी एक साल की और जो मैग्नेट्रॉन है उसकी वारंटी मिलेगी चार साल की। अब दोस्तों मैग्नेट्रॉन की वारंटी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैग्नेट्रॉन ही एक ऐसा पार्ट है इसमें स्पेयर जो आपको काफ़ी कॉस्टली पड़ेगा अगर आपको रिप्लेस कराना पड़ा तो। तो इसमें जितनी ज़्यादा वारंटी आपको मिलेगी उतना आपका पीस ऑफ माइंड रहेगा और उतना ही आपकी पैसे बचेंगे। दोस्तों इस वाले मॉडल में आपको एक स्टार्टर किट भी मिलेगी। इसमें जो एक स्पेशल फीचर है दोस्तों वो है इनका चारकोल लाइटिंग हीटर। ये दोस्तों क्लेम करते हैं कि इस हीटर से आपको जो खाना है उसका जो स्वाद है वो आपको बड़ा इंटैक्ट और काफ़ी ओरिजिनल मिलेगा, इससे आपके जो फ्लेवर्स हैं उनका नुकसान नहीं होगा। तो ये इनका अपना पेटेंटेड प्रोडक्ट है। इसमें दोस्तों आपको मिलता है 360 डिग्री मोटराइज्ड रोटेसरी इसमें आपको मिलेगा। ये जो है दोस्तों आपको काम आएगा कबाब बनाने में, आपके टिक्का बनाने में, ये क्योंकि ये आपका बिल्कुल उसी तरह से काम करता है जैसे हम लोग सीख कबाब में देखते हैं या टिक्का बनाते हुए देखते हैं। दोस्तों जो इसकी ऑनलाइन प्राइस है वो है sixteen thousand five hundred and forty rupees.
दोस्तों जो दूसरा मॉडल हमने आपके लिए सेलेक्ट किया है वो है दोस्तों Samsung का ट्वेंटी एट लीटर्स का Convection Microwave. दोस्तों इसकी कैपेसिटी है 28 लीटर्स। इसकी जो वाटेज है वो आपको मिलेगी ट्वेंटी वन हंड्रेड वाट्स की। इसमें आपको एक साल की प्रोडक्ट वारंटी मिलेगी और फाइव इयर्स की आपको मैग्नेट्रॉन की वारंटी मिलेगी। इसमें दोस्तों सिरेमिक इनामल कोटिंग आती है और इसमें रोटिसरी नहीं है और इसमें स्टार्टर किट भी आपको नहीं मिलेगी। इसका जो प्राइस है दोस्तों वो है अभी इस समय ऑनलाइन ग्यारह हज़ार पाँच सौ नब्बे, that is eleven thousand five hundred and ninety rupees का इसका प्राइस इस समय मार्केट में चल रहा है। दोस्तों ये तीसरा मैंने आपके लिए चूज़ किया है प्रोडक्ट, वो है आपका Panasonic. ये Panasonic का जो microwave oven है दोस्तों ये है 27 लीटर्स का। इसकी वाटेज है दोस्तों 900 वाट्स। इसकी में आपको मिलेगी एक साल की प्रोडक्ट की वारंटी और आपको चार साल की मिलेगी मैग्नेट्रॉन की वारंटी। इसमें जो दोस्तों स्पेशल है वो है इसमें दो ग्रिल्स हैं टॉप और बैक में, जिससे आपकी कुकिंग और ग्रिलिंग और बेकिंग तीनों में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। इसका जो प्राइस है दोस्तों वो है ten thousand nine hundred and ninety और इसमें भी दोस्तों रोटसेर रोटसरी नहीं आता है और ना ही इसमें आपको स्टार्टर किट मिलेगी। दोस्तों जो चौथा microwave हमने आपके लिए सेलेक्ट किया है वो है Godrej का microwave oven. ये है दोस्तों थर्टी लीटर्स का कैपेसिटी का microwave oven. इसकी जो वाटेज है दोस्तों वो है 900 वाट का। इसमें 900 वाट्स की वाटेज मिल जाएगी। ये आपको वन ईयर का प्रोडक्ट वारंटी मिलेगी इसमें दोस्तों और थ्री इयर्स की मैग्नेट्रॉन की वारंटी मिल जाएगी। इसमें भी दोस्तों डुअल ग्रिल अवेलेबल है जैसे टॉप और बैक में। ये दोस्तों आपको मिलेगा रोटिसरी के साथ 360 डिग्री मोटराइज रोटिसरी है इसमें आपको मिल जाएगा। ये दोस्तों कॉस्ट कर रहा है आज की तारीख में fourteen thousand nine hundred and ninety nine rupees का। दोस्तों जो आपको पांचवा जो प्रोडक्ट है वो है Morphy Richards का microwave oven. ये दोस्तों है थर्टी लीटर्स का microwave oven. इसकी जो पावर है वो है 900 वॉट पावर का। ये आपको मिलता है दो इयर्स की प्रोडक्ट वारंटी के साथ। इसमें भी दोस्तों आपको एक रोटिसर मिल जाएगा और ये मोटराइज रोटिसर है और इसकी जो कीमत इस समय मार्केट में है वो है दोस्तों फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ की। दोस्तों इसके बाद एक मैंने आपके लिए SOLO microwave का भी एक सिलेक्शन किया है। अगर आपके पास ऑलरेडी घर में एक otg है तो आपको एक SOLO microwave लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ले सकते हैं क्योंकि बाकी काम आपका otg कर देगा। तो दोस्तों जो मॉडल मैंने सेलेक्ट किया आपके लिए वो है Samsung का SOLO microwave का oven. ये है दोस्तों 23 लीटर्स का। इसकी जो पावर है दोस्तों वो है 1150 वॉट्स की। इसमें आपको एक साल की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है और एक ही साल की आपको मैग्नेट्रॉन की वारंटी मिलती है। ये भी एक काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है आपके लिए इस समय मार्केट में। दोस्तों इसका इन सब का मैंने लिंक जो है बाइंग लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आप चाहें तो उस डिस्क्रिप्शन लिंक से आप इस प्रोडक्ट्स को ख़रीद सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमें अगर कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।